तो वहीं आम आदमी पार्टी मुफ्त वाली योजनाओं के बचाव में सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है और पार्टी ने इस तरह की योजनाओं की घोषणा को राजनीतिक पार्टियों का लोकतांत्रिक और संवैधानिक अधिकार बताया है। पार्टी की तरफ से दाखिल अर्जी में याचिकाकर्ता Ashwini Upadhyay की मंशा पर भी सवाल उठाए गए। तो वहीं पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस एन वी रमन्ना की अध्यक्षता वाली तीन जजों की बेंच ने गैर जरूरी मुफ्त योजनाओं से अर्थव्यवस्था को हो रहे नुकसान पर चिंता जताई थी। राज्यों पर बकाया लाखों करोड़ों रुपए के कर्ज का हवाला देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने मामले के समाधान के लिए कमेटी बनाने के संकेत दिए और इसी के साथ कोर्ट ने मामले से जुड़े पक्षों से इस कमेटी में संभावित सदस्यों के नाम सुझाने के लिए भी कहा था। तो वहीं सुप्रीम कोर्ट इस मामले की अब अगली सुनवाई आगामी ग्यारह अगस्त को करने वाला है।